शिलाई में गहरी खाई में गिरेद वो पिक अप वाहन तीन लोगों की मौत वा तीन खायल जिला सिलमोर के दुरिगम क्षेत्र कहे जौने व़ले शिलाई उप मंडल में शुकर्वारात को दो अलग अलग हास्तों में तीन लोगों की मौत हो गई पहला हासा करीब आठ बजे बॉली कॉटी के समय इपुआ तीके मोट पर बुलेरो कैमपर एचपी 14, 67, 35 अनियंत्रित होकर गहरी खाई में चरगिनी वहन में 5 लोग सवार थी इनमें से 48 वर्षे आत्माराम की मौक्य पर ही मौत हो गई जबके 60 वर्षे धरम सिंग ने नहार मेडिकल कॉलेज दे जाते समय रास्ते में दम दो दिया इसके लावा सुरेंद्र कुमार लाइक राम वटी का राम गंभीर रूप से धायल है जिनेश लाई अस्पिताल में प्रात्मी कुपच्वार के बार डॉक्टर वाई एस परमार मेडिकल कॉलेज नाहन रेफ़र कर दिया गया है कोरोना के खत्रे के बीच स्कूलों को नई गाइडलाइन बच्चों को मास्क ज़रूरी रोज करनी होगी स्कूलों को नई गाइडलाइन ज़रूरी कर दिया है स्कूल में किसी भी तरह के भेंडना रगे इसका खास ध्यान रखा जाए के लिकूत पर तो गिता है इवा मानिका एकनम के आईडलाइन से बचे शिक्षे विद्यार्थियों को कुरोना के खिलाफ जागरू करें स्कूल पर इसर में जगा जगा हैंड से एंडाइजर रखे जाए पिरिश में कारी नबकाश वाले स्कूल अग्वे सब्ता से खुल रहे हैं इसको लुकर निर्देश दिये हैं गये हैं कि वन यह मुका सक्थी से पालन करें हिमाश्र में अधिकारी और करमचारियों के तबाद्लों पर फिर लगी रोग हिमाश्र प्रदेश में अधिकारी और करमचारियों के तबाद्लों पर फिर रोग लगई है समाने तबाद्लों पर दस दिन के लिए मिली जूट अब समाप्त हो गई है अब से पुरानी विवस्ता के तहत तबादले करवान इकले मुख्य मंद्री के मन्जूरी रिना जरूरी हो गया है 18 से 17 जुलाई तक प्राप्त हुए तबादला आवेद्नों पर विभाग में काम करना शुरू कर दिया है इस दवा के इंदे दवा मारक नियादरन संगठने आपातकाल में इस्तिमाल करने के लिए कोई टैबलिट को मन्जूरी प्रदान की है हैदरबाद की जैनरा फार्मा को इस दवा उतपादन की मन्जूरी में लिया है इस दवा का उतपादन USFDA तो अनुमोदित से अंत्र में किया जाएगा इससे पूर्व CDSCO ने 2021 में एंटिवारल COVID-19 गोली मौलनू पीर वीर को मन्जूरी भी थी यह दवा भी COVID के हलके लक्षनों में इस्तिमाल की ज़ा सकती है